हाय, मैं हूं योशु, मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है।
कोविड 19 के चलते आए दिन ऐसे बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ को देखा जाता है कोरोना वायरस का वैक्सीनेशन लेते हुए। हाल ही में जिस सेलिब्रिटी ने कोविड 19 का फर्स्ट डोज ऑफ वैक्सीनेशन ले लिया है वो है बॉलीवुड एक्ट्रेस राधिका आप्टे। राधिका आप्टे ने अपना first dose of corona virus vaccine लिया और इसकी जानकारी उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर भी शेयर की एक पिक्चर के साथ। इसमें हम देख सकते हैं कि राधिका आप्टे फ्लेक्स करती हुई नज़र आ रही हैं। इस पर उनके को एक्टर ने भी कमेंट किया। उनके को एक्टर विजय वर्मा ने कहा कि उन्होंने खास तौर पर स्पेशली उनके लिए एक स्टोरी पोस्ट की है अपने इंस्टाग्राम पर, जिसमें ये लिखा हुआ है, मोनिशा बेटा जैब्ड बोलो, this vaccinated is just too middle class. ये एक मीम है जो विजय वर्मा ने अपनी स्टोरी पर शेयर किया। राधिका आप्टे के वैक्सीनेशन के बाद बता दें कि विजय वर्मा और राधिका आप्टे ने साथ में काम किया है सीरीज़ ओके कंप्यूटर में। शकुन बत्रा की अगली फिल्म में नजर आने वाले हैं दीपिका पादुकोण, सिद्धांत चतुर्वेदी, अनन्या पांडे और साथ ही साथ धैर्य कारवा। बता दें कि धैर्य कारवा से पहले इस फिल्म के लिए लॉक किए जाने वाले थे ईशान खट्टर, लेकिन ईशान खट्टर इसलिए फाइनलाइज नहीं किए गए क्योंकि इस फिल्म की कहानी काफ़ी डिफरेंट है, जिसमें ईशान अनन्या पांडे का लव इंटरेस्ट प्ले करते, लेकिन फिर बाद में उनका और दीपिका पादुकोण का भी एक इंटीमेट कनेक्शन सामने निकल कर आता, क्योंकि ये फिल्म एक्स्ट्रा मैरिटल रिलेशनशिप्स को दर्शाता है। तो मेकर्स को ऐसा लगा कि ईशान खट्टर दीपिका पादुकोण के सामने काफ़ी ऑड लगेंगे क्योंकि वो उनसे काफ़ी छोटे लगते हैं और दोनों की जोड़ी इतनी ज़्यादा खास नज़र नहीं आएगी, जिसके चलते उन्होंने धैर्य कारवा को इस रोल के लिए कास्ट किया। विकी कौशल की film the immortal of Ashwatthama की खबर काफ़ी टाइम से सामने आ रही है। इस फिल्म के लिए विकी कौशल काफ़ी प्रिपरेशंस भी कर रहे हैं अपने बॉडी वाइज। ताज़ा रिपोर्ट्स की माने तो ऐसा बताया जा रहा है कि इस फिल्म की शूटिंग इस साल सितंबर से शुरू हो जाएगी अगर कोरोना वायरस का सिचुएशन नॉर्मल रहा। साथ ही साथ इस फिल्म की रिलीज़ डेट की खबर भी सामने आ चुकी है। बताया जा रहा है कि ये फिल्म 2023 में रिलीज़ होगी। इस फिल्म में विकी कौशल के ऑपोजिट नज़र आने वाली हैं सारा अली खान। पहली बार हम साथ में विकी कौशल और सारा अली खान को देखेंगे सिल्वर स्क्रीन पर। One of the most popular star kids में से एक है शाहरुख खान और गौरी खान की बेटी सुहाना खान। बता दें कि सुहाना खान आज 21 इयर्स की हो चुकी है। उनका आज बर्थडे है और उनके बर्थडे के मौके पर उनकी मॉम गौरी खान ने उनके लिए एक स्पेशल विश लिखा। उन्होंने कहा, happy birthday, you are love today, tomorrow and always. Suhana ने इसके रिप्लाई में कहा, I love you. बता दें कि काफ़ी टाइम से सुहाना खान की डेब्यू की बात चल रही है बॉलीवुड में। फैंस काफ़ी एक्साइटेड हैं कि सुहाना खान कब बॉलीवुड में अपना डेब्यू करने जा रही हैं।
As the great Shahrukh Khan की बेटी होते हुए सुहाना खान से काफ़ी एक्सपेक्टेशंस हैं। सुहाना खान की बहुत अच्छी दोस्त मानी जाती हैं अनन्या पांडे। अनन्या पांडे और सुहाना खान की मॉम गौरी खान और भावना पांडे काफ़ी क्लोज रिलेशन निभाते हैं। वर्ल्ड मेडिटेशन डे के मौके पर बॉलीवुड एक्ट्रेस दिया मिर्ज़ा ने एक थ्रोबैक पिक्चर शेयर की है, जिसमें हम उनको मेडिटेट करते हुए देख सकते हैं, हेडफोन्स लगाते हुए। लेकिन इस पिक को देखकर फैंस काफ़ी ज़्यादा वरिड हो गए हैं दिया मिर्ज़ा के लिए, क्योंकि इस पिक में दिया मिर्ज़ा के फेस पर काफ़ी मार्क्स और ब्रूजेस हैं, जिसके चलते फैंस के कई सारे वरिड कमेंट्स सामने आने लगे। लेकिन दिया मिर्ज़ा ने अपने फ़ोटो के साथ अपने कैप्शन में ये मेंशन किया था कि ये जो पिक्चर है ये बिहाइंड the scenes का है, उनकी वेब सीरीज़ काफिर से, और ये रियल इंजरीज़ नहीं है, बल्कि उनकी वेब सीरीज़ के शूट के दौरान ये नकली इंजरीज़ थी जिसके चलते उनको शूट करना पड़ा था। लेकिन ऐसे कई सारे फैंस थे जिन्होंने इस कैप्शन को नहीं पढ़ा और उन्हें लगा कि दिया मिर्ज़ा को सच में ब्रूजेस लग गए हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस Disha Patani एक बेहतरीन एक्ट्रेस होने के साथ साथ एक बहुत बड़ी फिटनेस फ्रीक भी मानी जाती है। साथ ही में Disha Patani को काफ़ी खतरनाक स्टंट्स करते हुए भी देखा जाता है। आए दिन Disha Patani अपने बैक फ्लिप्स के वीडियोस और स्टंट्स के वीडियोस शेयर करती रहती हैं और हाल ही में Disha Patani ने अपने इंस्टाग्राम पर एक और वीडियो शेयर की है जिसमें हम उनको बैक फ्लिप करते हुए देख सकते हैं। इस वीडियो को शेयर करते हुए Disha Patani के बैकग्राउंड में हम के पॉप ग्रुप का न्यू सॉन्ग बटर सुन सकते हैं। ये बीटीएस का सॉन्ग है। वहीं Disha Patani भी एक बहुत बड़ी फ़ैन है बीटीएस की। बता दें कि इसी वीडियो में कमेंट किया है टाइगर श्रॉफ ने, जो Disha Patani के रूमर्ड बॉयफ्रेंड कहलाए जाते हैं। टाइगर श्रॉफ ने Disha Patani को अप्रिशिएट किया, प्रेज किया और कमेंट किया clean, adding a clapping fire and heart eye emoji. Bollywood actress Kangana Ranaut के बॉडीगार्ड कुमार हेगड़े के ऊपर एक रेप केस किया गया है। बता दें कि ये रेप केस फाइल किया है एक थर्टी ईयर ओल्ड ब्यूटिशियन ने, जिन्होंने ये एक्यूजेशन लगाया है कि कुमार हेगड़े ने उनसे प्रॉमिस किया था कि वो उनसे शादी करेंगे, लेकिन बाद में उन्होंने उनका रेप किया। बता दें कि हेगड़े ने ये भी प्रॉमिस किया था कि वो जून लास्ट ईयर में उनसे शादी करेंगे और इसी के साथ साथ उन्होंने लिव इन सजेस्ट किया था, जिसके बाद जो विक्टिम है वो अग्री हो गई थी इस चीज़ के लिए, क्योंकि उनको ऐसा लगा था कि उनकी शादी उनसे ही होगी। बता दें कि इसी के साथ साथ उन्होंने इस लड़की से फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ भी बोरो किए थे, ये कहते हुए कि उनकी माँ की तबीयत ख़राब है, लेकिन तब से उनका फ़ोन नॉट रीचेबल जा रहा है।
Veteran music composer Ram Lakshman का देहांत हो चुका है। बता दें कि राम लक्ष्मण नागपुर में थे और 79 इयर्स के थे। ओवर his career Ram Lakshman ने कई सारे म्यूज़िक कंपोज किए हैं 150 से भी ज़्यादा फिल्मों के लिए हिंदी, मराठी और भोजपुरी लैंग्वेज में। बता दें कि एक इलनेस के चलते उनकी डेथ हो गई। उन्होंने नागपुर में अराउंड 1 एएम अपनी आखिरी सांस ली। ये म्यूज़िक कंपोज़र अपने बेटे के साथ रह रहे थे। कई सारे सुपर डुपर हिट फिल्मों के लिए म्यूज़िक कंपोज़र राम लक्ष्मण ने कंपोज़ किया है म्यूज़िक ब्लॉकबस्टर जैसे कि मैंने प्यार किया, हम आपके हैं कौन। उनका जन्म 16 सितंबर 1942 में नागपुर में हुआ था। बॉलीवुड में बायोपिक्स काफ़ी ज़्यादा फेमस होती जा रही हैं। इसी के चलते कई सारे लेजेंडरी लोगों की बायोपिक्स बन रही है। काफ़ी टाइम से हॉकी प्लेयर ध्यानचंद की बायोपिक की बात चल रही थी। बता दें कि पहले तो इसके राइट्स करण जौहर ने लिए थे, लेकिन वो इस फिल्म को बना नहीं पाए, जिसके बाद अब रॉनी स्क्रूवाला आरएसवीपी ने इसके राइट्स को खरीद लिया है और वो प्लान कर रहे हैं इस फिल्म को एक ह्यूज स्केल पर बनाने के लिए 2022 तक। इस फिल्म को डायरेक्ट करने जा रहे हैं अभिषेक चौबे। ये फिल्म बॉलीवुड एक्टर वरुण धवन को ऑफ़र की गई। वरुण धवन को इसकी स्टोरी काफ़ी अच्छी लगी और उनको इंटरेस्ट भी आ रहा था, लेकिन क्योंकि लॉकडाउन के तुरंत बाद इस फिल्म की शूटिंग होनी थी और वरुण धवन अपने डेट्स नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि उनके पहले से ही कमिटमेंट है बाकी फिल्मों के लिए, जिसके चलते वरुण धवन ने इस ऑफ़र को रिजेक्ट कर दिया। जहां ऐसी कई सारी फिल्में हैं जो ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ होने जा रही हैं, इसी के चलते अपकमिंग फिल्मों की ऐसे रूमर्स सामने आ रहे हैं कि ये फिल्में भी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ होंगी। इनमें से एक फिल्म है ajay devgn की फिल्म मैदान। बताया जा रहा था कि ये फिल्म डिजिटल स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ होने जा रही है, लेकिन अब खुद बोनी कपूर ने इस बात की कंफर्मेशन दे दी है कि उन्होंने अब तक ऐसा कुछ डिसाइड नहीं किया है और मेकर्स ने ऐसे कोई कॉन्वर्सेशन नहीं की है कि ये फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ हो। अगर ऐसी कोई भी बात सामने आती है तो वो खुद इसे ऑफिशियली कंफर्म करेंगे।
आज के लिए इतना ही। latest bollywood news और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.